राची में 28 और 29 नवंबर के बाद अब 5 और 6 दिसंबर को भी सभी मतदान केंद्रों पर विशेश कैम्प का आयोजन किया जाएगा 28 और 29 नवंबर को लगाए गए विशेश कैम्प में कई लोगों ने वोटर लिस्ट में नाम जोडने, हटाने, सुधार और बूत में नाम स्थांतरन के लिए आवेदन दिये हैं विशेश कैम्प के दौरान सभी बूतों पर बीपी अलो पस्थित रहेंगे उपाईक शवी रंजन ने इस सम्मंद में सभी निर्वाचन निबंधन पदाधिकारी, सभी सहायक निर्वाचन निबंधन पदाधिकारीों को आवशक दिशा निर्देश दिये हैं योग्य नागरिक जिनका नाम मतदाता सूची में नहीं है या छूट गए है वो वोटर लिस्ट में अपना नाम दर्ज करा सकते हैं बूतों में बीपी अलो सभी तरह के प्रपत्र के साथ मौजूद रहेंगे लोक मतदाता सूची में नाम जोडने, सुधार करने, स्थांतरित करने और हटाने के लिए आवेदन दे सकते हैं विशेश कैंद के दौरान मतदान केंदरों पर कोविड-19 के सुरक्षा मानकों का अनुपालन करना आवश्यक होगा केंदरों पर पहुँचने वाले व्यक्ति को मास्क पहनना और सोशल डिस्टेंसिंग का अनुपालन करना अनिवार रहे होगा स्टार डी नियूज रिपोर्ट